Hello guys, welcome back to my channel ThinkCode, and today's leetcode challenge is contest question is maximum tastiness of candy basket. तो इस क्वेश्चन में क्या करना है, बेसिकली तुम्हें एक एन साइज़ का एरे दे रखा है, ठीक है, प्राइस एरे, उसमें ith candy का प्राइस दे रखा है, ith candy का प्राइस दे रखा है, और तुम्हें क्या करना है, ये कैंडीज जो है इनमें से के कैंडी सेलेक्ट करनी है, ठीक है, के कैंडी सेलेक्ट करनी है सच that जो तुम कैंडी सेलेक्ट करो, ठीक है, उनका जो प्राइस का डिफरेंस होगा, है ना, तो जैसे इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 4 का है, इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 7 का है, इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 3 का है। तो इनमें से जो ये मिनिमम है उसको तुम्हें मैक्सिमाइज करना है, ठीक है। इसमें मिनिमम क्या है, 3 है, ठीक है। तो तुम अगर ये 3 लेते तो ये 3 हो जाता आंसर, ठीक है। और अगर तुम दूसरा 3 लेते, जैसे इसमें लिया 13 5 21, तो इसमें डिफरेंस कितना है, 8 है। इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 5 और 21 में, 5 और 21 में डिफरेंस है 16 का, ठीक है। और इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 13 और 21 में 8 का। तो इन तीनों में मिनिमम कौन है, 8 है। तो अगर ये 3 लेते तुम 13 5 और 21, तो इसमें मिनिमम क्या है, 8 है। और अगर ये 3 लेते 5 1 और 8, तो मिनिमम कितना है, 3 है। तो हम कौन सा प्रेफर करेंगे, ये 3 लेना, ये 3 कैंडीज़ को लेना हम प्रेफर करेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें जो मिनिमम है एब्सोल्यूट डिफरेंसेस का वो मैक्सिमम है, ठीक है, उसको हमको मैक्सिमाइज़ करना है। हमको ऐसे 3 कैंडीज़ लेनी है सच that उनमें जो प्राइसेस का डिफरेंस हो, एब्सोल्यूट डिफरेंस, उनमें से जो मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस होगा वो मैक्सिमाइज हो सके, ठीक है। ऐसे 3 लेने हैं। तो कैसे करेंगे, तो देखो ये हमको एरे दे रखा है, ठीक है, ये हमको एरे दे रखा है। अब मुझे पता है कि मेरे को 3 एलिमेंट लेने हैं इसमें, ठीक है। तो मैंने मान लो कोई से भी 3 ले लिए, ये 3 ले लिए। अब इसमें क्या होगा, मुझे एब्सोल्यूट डिफरेंस चाहिए मिनिमम, ठीक है। तो मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस किस में आएगा, मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस किस में आएगा, जब वो दोनों एलिमेंट पास में होंगे, ठीक है। इनमें से जो इन तीनों में से मेरे को मिन चाहिए ना, मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस किस में है, इन दोनों के बीच में है या इन दोनों के बीच में है या इन दोनों के बीच में है, ठीक है। तो वो किस में आएगा, जब वो दोनों पास में होंगे। ये तो बात समझ में आ रही है। जैसे 13 5 8 है, तो इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 8 का डिफरेंस है। इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 3 का डिफरेंस है। इन दोनों में डिफरेंस कितना है, 5 का डिफरेंस है। तो मिनिमम डिफरेंस कब आएगा, जब वो दोनों पास में होंगे। तो मतलब अगर इसको मैं सॉर्ट कर दूं, सॉर्ट कर दूँ तो मिनिमम डिफरेंस इसमें या फिर इसमें आएगा, ठीक है। ये तो चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है मुझे, इसमें होगा या फिर इसमें होगा मिनिमम डिफरेंस। तो इसमें कितना है मिनिमम डिफरेंस, 3 है, ठीक है, 3 है मिनिमम डिफरेंस। तो अगर मैं ये 3 लेता तो इन मिनिमम डिफरेंस 3 होता, ठीक है। तो मैं सबसे पहले क्या देख रहा हूँ कि मुझे सॉर्ट करना पड़ेगा एरे को, ठीक है, सॉर्ट करना पड़ेगा। मेरे को 3 एलिमेंट लेने हैं, पर उन 3 में मैं जो भी 3 लूँगा उनमें मेरे को मिनिमम डिफरेंस सॉर्ट करके आराम से पता पड़ जाएगा। तो मैं सबसे पहले सॉर्ट कर दिया, ठीक है। तो ये हो गया मेरा सॉर्टेड एरे, ये मैंने सॉर्ट कर दिया। अब मुझे क्या करना है, इनमें से 3 एलिमेंट सेलेक्ट करने हैं, 3 एलिमेंट सेलेक्ट करने हैं, वो कोई से भी 3 हो सकते हैं। तो जैसे मैंने 1, 8 और 21 को सेलेक्ट करा, ठीक है, 1, 8 और 21 को सेलेक्ट करा, तो मिनिमम डिफरेंस कितना हुआ, 1 और 8 में कितना हुआ, 7 हुआ, और 8 और 21 में कितना हुआ, 13 हुआ। तो इसका हो गया आंसर 7, ठीक है। अगर मैं लेता 1, 13 और 21 को तो कितना होता, 1 और 13 के बीच में 12 और 13 और 21 के बीच में 8, तो ये हो गया 8। अगर मैं 5, 13, 21 लेता, 5, 13, 21, तो कितना होता, 5 और 13 के बीच में 8 और 13 और 21 के बीच में 8, तो ये 8 हो गया। तो ये मुझे मैक्सिमाइज़ करना था, है ना, और ये मैक्सिमाइज़ किस में आ रहा है, या तो इसमें या फिर इसमें, इनमें इन दोनों में 8 आ रहा है, इसमें 7 आ रहा है, तो ये 7 वाले को तो लेंगे नहीं हम, ठीक है। तो अब मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर मुझे इन दोनों के बीच में क्या है, ये इसको मैक्सिमाइज़ करना है ना, तो मुझे 1 और 21 को तो लेना ही चाहिए, बाकी बीच में कोई भी ले लूँ मैं, पर 1 और 21 को तो लेना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि उससे क्या होगा, मेरे इन दोनों के बीच में जो गैप है वो बढ़ गया, और बीच वाला कोई भी एलिमेंट होगा तो उसके और इसके बीच में भी गैप बहुत ज़्यादा होगा, ठीक है। बजाय इसके लेने के कि जैसे मैंने 5, ये 2, 8 और 21 लेता मैं, 2, 8 और 21 लेता मैं, तो इन दोनों के बीच में जो गैप होता और इन दोनों के बीच में जो गैप होता, ठीक है, वो क्या होता, वो कम होता एज कंपेयर टू अगर मैं 1, 8 और 21 लेता, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूँ, हमेशा हम 1 और 21 को तो लेंगे ही लेंगे, ठीक है, और बीच में हम k-2 elements कोई और ले लेंगे जिनसे हमारा ये जो एब्सोल्यूट डिफरेंस है, जो मिनिमम वैल्यू होगी उसकी, वो मैक्सिमाइज हो सके, ठीक है। तो मैं क्या कह रहा हूँ, हमेशा 1 और 21 को तो ले ही लेते हैं हम। अब इतनी बात समझ में आ गई। तो अब मेरे को इनमें से 3 एलिमेंट सेलेक्ट करने हैं और मैं बोल रहा हूँ कि 1 और 21 को तो लेंगे। तो अब मैं क्या बोल रहा हूँ, मान लो कि तुम्हें आंसर पता है, इसका आंसर क्या है, इसका आंसर क्या है, हमको दे रखा है 8 है, ठीक है। हम मान लो इसका आंसर मुझे पता है 8, तो क्या मैं ऐसी सीक्वेंस बना सकता हूँ 3 एलिमेंट्स की, 3 एलिमेंट की, सच that उनका जो डिफरेंस हो, ठीक है, उनका जो डिफरेंस हो उनमें से जो मिनिमम डिफरेंस होगा वो मैक्सिमाइज हो सके, वो 8 हो सके, ठीक है, वो 8 हो सके, क्योंकि आंसर मेरा 8 है। तो मैं क्या करता हूँ, मैंने क्या बोला, 1 और 21 को तो मैं लूँगा ही, ठीक है। तो अब मैं मान लेता हूँ कि मैंने 1 को ले लिया, अभी मैंने 1 को लिया, अब मैं नेक्स्ट किसको लूँगा, क्या 2 को ले सकता हूँ? नहीं ले सकता, क्योंकि मेरे को मिनिमम जो एब्सोल्यूट डिफरेंस है वो 8 चाहिए। तो इन दोनों का तो डिफरेंस 1 है, तो मिनिमम तो 1 हो जाएगा। अगर मैं इसको ले लूँगा 2 को, तो 2 नहीं लूँगा मैं। तो क्या मैं 5 को ले सकता हूँ? 5 को भी नहीं ले सकता, क्योंकि अभी भी एब्सोल्यूट डिफरेंस 4 होगा और मेरे को मिनिमम कितना चाहिए, मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस 8 चाहिए, तो मैं 5 को भी नहीं लूँगा। तो क्या मैं 8 को ले सकता हूँ? 8 को भी नहीं ले सकता मैं, क्योंकि मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस 7 हो जाएगा। क्या मैं 13 को ले सकता हूँ? हाँ, 13 को ले सकता हूँ, क्योंकि मेरा इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना होगा, 12 का होगा, which is allowed, क्योंकि मेरा मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस 8 है, ठीक है। मैंने मान लिया कि मुझे आंसर पता है, अभी 8 है। अब मेरे को ये दो लेंथ की तो बन गई सीक्वेंस। अब मैं इस पे जाऊँगा 21 पे, तो क्या 21 लूँगा मैं? तो 21 माइनस 13 कितना है, 8 है। तो अभी भी इस सीक्वेंस में क्या है, मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस 8 ही है, तो which is allowed. तो मैं क्या कह रहा हूँ कि ये मेरी सीक्वेंस, ये मेरा आंसर 8 जो है वो बन सकता है। तो आंसर 8 अगर बन सकता है तो ये सही है, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, अब मेरे को आंसर तो पता नहीं था, तो मैं इसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं चलाऊँगा बाइनरी सर्च। अब बाइनरी सर्च, अब मेरा लोएस्ट आंसर क्या हो सकता है, 0। कैसे, जैसे मान लो ये सारे एलिमेंट 7 7 7 है, एक एग्जांपल भी दे रखा है इसमें नीचे वाला, ठीक है। और मेरे को इसमें से के 3 सेलेक्ट करने हैं, तो कोई से भी मैं 3 ले लूँ, हमेशा उनमें एब्सोल्यूट डिफरेंस क्या रहेगा, 0 ही रहेगा। तो ये 0 हो जाएगा मेरा आंसर मिनिमम, ठीक है। और मैक्सिमम आंसर मेरा क्या होगा, मैक्सिमम मेरा आंसर क्या होगा, मैक्सिमम मेरा आंसर होगा ये माइनस ये 21 माइनस 1 which is 20, तो ये हो जाएगा मैक्सिमम आंसर। अब मैं इसमें बाइनरी सर्च लगाऊंगा, ठीक है, और मिड वैल्यू फाइंड करूंगा which is this highest L plus H minus L divide by 2, ठीक है। और मैं इसको चेक करूँगा कि क्या मैं इस ये जो है मिड उससे मैं सीक्वेंस बना सकता हूँ क्या के लेंथ की। तो मैं चेक करूँगा bool r equal to check, और चेक में क्या पास करूँगा मैं मिड वैल्यू। क्या मैं ये जो लेंथ ये जो मेरा आंसर है अभी वो मैं बना सकता हूँ क्या इस प्राइस वाली एरे को लेके, और मेरा के इतना के लेंथ की। तो ये मैं कैसे चेक करूँगा, ये मैं ऐसे चेक करूँगा जैसे मैंने तुम्हें बताया। अगर मान लो मेरे को चेक करना होता कि मैं 6 लेंथ की बना सकता हूँ क्या, तो मैं किसको सेलेक्ट करता, 1 को सेलेक्ट करता, फिर मैं 8 को सेलेक्ट करता, फिर मैं 8 के बाद किसको सेलेक्ट करता, 8 माइनस 13 कितना है 5 है, तो 13 को भी सेलेक्ट नहीं करता मैं, 21 को सेलेक्ट करता, तो मैं बना सकता हूँ। यस, 6 लेंथ 6, अगर 6 मेरा आंसर होता तो मैं उसकी सीक्वेंस भी बना सकता था। तो ऐसे ही मैं चेक करूँगा कि मैं उस लेंथ को, उस आंसर, उस मिड वैल्यू को बना सकता हूँ कि नहीं। अगर बना सकता हूँ तो मैं क्या करूँगा, और बड़ी वैल्यूज़ ट्राई करूँगा, क्योंकि मेरे को आर को क्या, ये इसको मिड को क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है। तो मैं एल को कर दूंगा मिड प्लस 1, और इसको स्टोर कराने से पहले मैं इसको आंसर में स्टोर करा लूँगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा मेरा मिड, और मैं फिर भी एक्सप्लोर करूँगा और बड़ी वैल्यूज़ को। और अगर नहीं बना सकता मैं, तो मैं क्या करूँगा, आर को कर दूँगा मिड माइनस 1, कि छोटी वैल्यूज़ ट्राई करो बनाने की, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा बाइनरी सर्च, और ये चेक फंक्शन में लिख दूंगा सिंपल सा। तो अब मैं दिखाता हूँ इसका कोड। तो बेसिकली बहुत सिंपल सा है। देखो हमने क्या करा, सॉर्ट कर दिया पहले, फिर हमने एल को ले लिया 0, आर को ले लिया price of n minus 1 minus price of 0, ठीक है। अब मैं ये चला दूंगा और मैं चेक करूंगा कि मैं उस मिड वैल्यू को बना सकता हूँ कि नहीं बना सकता हूँ। कैसे चेक करूँगा, मैं लेंथ चेक करूँगा, लेंथ मैं 1 से इनिशियलाइज कर दूंगा, ठीक है। और मैं जैसे जैसे मुझे डिफरेंस ग्रेटर इक्वल एक्स मिलेगा, एक्स क्या है मेरा मिड वैल्यू की, ठीक है, अगर उससे बड़ा मिलेगा तो मैं लेंथ को बढ़ा दूंगा, और जे को मैंने वो कर दिया कि अगला जो होगा price of I minus price of J, जैसे 1 2 5 8 13 21 था, ठीक है। और मैं चेक करना चाह रहा हूँ कि मैं 8 लेंथ की 8 मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस वाली सीक्वेंस के लेंथ की बना सकता हूँ कि नहीं। तो मैं क्या करूँगा, 1 पे चालू कर दिया और 2 पे जाऊँगा, तो इन दोनों का डिफरेंस क्या है, 1 है, तो मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस मुझे कितना चाहिए, 8 चाहिए, तो 2 को नहीं लूँगा मैं, इस पे जाऊँगा, तो 5 माइनस 1 क्या है, 4 है, तो 4 भी नहीं, 4 भी मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस नहीं है, 8 भी नहीं है, 8 माइनस 1 कितना है, 7 है। क्या 13 माइनस 1 बड़ा है मेरा 8 से, हाँ है, तो मैं 13 को ले सकता हूँ। फिर मैं इस पर जाऊँगा, ये मेरा नया जे बन जाएगा। फिर मैं I minus price of I minus price of J करूँगा, अगर वो ग्रेटर इक्वल ऑन ये है मेरा एक्स के, ठीक है, तो मैं लेंथ को प्लस कर दूंगा, और अगर मेरा लेंथ ग्रेटर इक्वल के है तो मैं रिटर्न कर दूंगा ट्रू। मैं लेंथ बना सकता हूँ के लेंथ की minimum such that absolute difference between consecutive elements is mid x के बराबर हो, x से बड़ा हो, ठीक है, तो मिनिमम एब्सोल्यूट डिफरेंस x हो, ठीक है। तो वही मैं आंसर को रिटर्न कर दूंगा और इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी n log n। So that's it for this question. और मतलब ये क्वेश्चन को समझना कैसे है, जैसे कभी भी क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो हमेशा एक बार बाइनरी सर्च सोचना चाहिए, ठीक है, क्योंकि n log n ही लग रहा है टाइम, है ना, n log n ही लग रहा है, तो वो अगर n log n पास कर सकता है तो n भी पास कर सकता है, और अगर n पास कर सकता है तो n log n भी पास कर सकता है, मतलब ये दोनों वाइस वर्सा चलते हैं। तो अगर कोई सोल्यूशन n का है तो तुम अगर उसको n log n में भी करोगे ना तो भी चलेगा। तो हमेशा कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा हो और n का हो उसका सोल्यूशन, तो n log n try कर सकते हो, क्योंकि अगर n work कर रहा है तो n log n भी वर्क करेगा, ठीक है। So that's it for this question. Hope you like it. Please subscribe to the channel and comment down below if you understood it fully. Thanks a lot for watching. Hope you had a great day ahead.